पर मुझे ना प्रोस्टिटुशन बहुत कूल प्रोफेशन लगता है, I'll prove हूँ प्रोस्टिटुशन दुनिया का एकलोता ऐसा प्रोफेशन है, जहां पर experience के नाम पर कोई partiality नहीं होती है उनको freshers चाहिए दोस्टो जो अभी आपने वीडियो देखा, उसमें prostitution यानि वैश्या वृति को cool profession बताये गया है, जो काफी shocking है हाला कि इसे कहीं लोग कहेंगे कि एक stand-up comedy थी और एक मजाग था, जिसे इतना serious लेने की जरूद नहीं थी पर दोस्तो क्या वाकई में ये एक मजाग की बात है, हम लोगों को आजकर मजाग का मतलब सही से पता ही नहीं है आजकर के यूद उन जोक्स को ज़्यादा मजाकिया बताते हैं, जिसमें double meaning jokes या फे किसी को नीचा गिराना शामिल होता है, इतना ही नहीं अगर आपने गौर किया हो, तो आजकर के मशूर stand-up comedians जैसे अभी शेक उपमन्यू, अनुभव बसी, मुनावर फारुकी जैसे आर्टिस्ट कई बार तो महिलाओ पर इस कदर jokes बनाते हैं, जिससे लड़कों की image तो society में खराब होती ही है साथ ही लड़कों के प्रती जो सोच है समाच की, वो भी एक अलग रूप ले लेती है, इस चीज़ पर मशूर कभी, कुमार विश्वास ने हाली में बहुत सही बात कही है, उन्होंने अपने एक ट्वीट में इन stand-up comedians पर निशाना साथ वे इनके घटिया जोक्स को बेहु करते हैं, जो काफी relatable हो, जिसे लोग उनसे connect कर सके, पर इस होड में वो ये भूल चाते हैं कि कब वो मजदा की हत को पार कर जाते हैं, मैंने अभी recently एक stand-up comedy देखा था, जहाँ पर एक मशूर comedian लड़कों का मजदाग बनाते हैं और कहते हैं कि लड़कों में बिलकुल अकल इतना ही नहीं, कई बार तो यही stand-up comedians को ये तक पता नहीं होता कि वो कितना ज्यादा body shaming jokes crack कर रहे होते हैं और उनके इस वीडियो का लोगों पर क्या असर हो रहा है, कई बार जब comedians मजाक में भी लड़कियों के लिए मोटी, काली या फिर बिवगूफ शब्त का प्रयो उने को मजाक की निगाव से देखने लगती है, और अपना self confidence lose कर देती है, अगर आपने पहले के comedians को देखा हो और उन्हें आपके comedians से compare करें, तो आपको समझ में आ जाएगा कि आज की comedy और पुराने समय की comedy में कितना ज्यादा फर्क है, पहले के comedians अगर लोगों को हसाते भी थे ना, तो वो किसी का मजाक बनाकर नहीं, बलकि situations का मजाक बनाते हुए जोक क्राक करते थे, पर आज के comedians, vulgarity, double meaning चीजों को पकड़ कर जोक्स बनाते हैं और लोगों को हसाते हैं, दोस्तों लेकिन ये कहना भी गलत नहीं होगा, कि आज कर की audience पहले की audience से काफी इस तरह से घटिया और double meaning बातों से उनकी image भी खराब होती है, और society पर भी बुरासर पड़ता है, हमें समझना चाहिए कि इस तरह के jokes हमाई society क्ले सही नहीं है, इससे लोगों के दिमाग में अच्छे विचार की बजाए, सिर्फ गलत सोच ही पैदा होती है, और खास तोर प को मजाग का पात्र बना कर उनके body size, body color और उनके feelings का मजाग बनाना तो काफी गलत बात है, दोस्तों आप क्या सोचते हैं इस बार में, हमें comment करके ज़रूर बताईए